हलो मचो आज स्वावेकूम वेलकम तो माई यीटूब चैनल एट्स मी विक्रम कुमार फांचाइन हायर सेकेंडरी स्कूल कासमवाद हलो तो जी बच्वाइए आपनी क्लास कांटीटिटर तो अज के लास परम जो समझेंगे वो आपके सामने स्क्रीं पर फिफ्ट पार्ट सम है के से समझना है के स्कूर्ड़िह अको यह समझने के लिए trasat कि सो समझने के लिए एक जो कॉंसाउस किस समझने है अब कि लिए समझने विक्रते क्र्वाद करने इस ट्रम इंडिकेत करना है, एक्स पॉश्ड़ल ट्रम मुटिक्न हो राए, फ्रेक्शिनल ट्रम के साथ, वह अगन फ्रेक्शिनल ट्रम में, खिक नामेतर ट्रम तुवाई पर है, मुटिक्ला है, सुरी, अब कैसी सुल्ट करें, देखें, यहांपा तो यह आपके साब से में क्या करना हूँ Sine X की जगह पे 2 Sine X upon 2 Multiply by Cos X upon 2 Half-Aggle formula यह आपके 1st year भी पढ़ा जरूर की तो Sine इसको replace करेंगे आपके इस formula And denominator 1 plus Cos X जो है 2 Cos square X upon 2 इसको replace करेंगे By this formula तो यह दोनो formula हम apply करेंगे पहने है ठीक है बच्चत यह समझवाया क्या है formula apply करेंगे अब देगी कैसे apply करेंगे कैसे साब करेंगे यह आपके इसको समझाए और X 1 plus Sine X की जगह पे 2 Sine X upon 2 Cos X upon 2 divided by 1 plus Cos X की जगह पे जगह पे जगह पे जगह आए complete factor 2 Cos square X upon 2 and D X इसको भी जगह पे जगह पे जगह पे आप पी पावर X है 1 divided by 2 Cos square X upon 2 जगह पे जगह पे जगह पे Cos X upon 2 Cos X upon 2 is 2 Cos square X upon 2 and D X सही जगह पे 2 जगह पे जगह पे देते जाए, e power x multiply करेंगे, तो ये e power x divided by 2 cos square x upon 2, check, multiply, अद प्लस e power x सें इस्टे दिए multiply करेंगे, 2 e power x अब देखे, cos square x upon 2 रेकर मम पैंसिल कर सकते हैं, तो बादी, sin x upon 2, divided by 2 cos square x upon 2, अब इस्क्वार नहीं रहेगा, तो ये एट रम हमने cancel कर दिया, तो ये सी समझवाई clear है, ठीके, अब आगी मुझे, आगी मुझे से समझें कि जरूर हर चीज़ के लिए हो भी जाएगी, अब देखे, e power x divided by 2 cos square x upon 2 bx, दोनों को separate indicate कर रहा हूँ, अब यहां का 2, 2 भी cancel हो जाएगा, बादी, e power x, sin x upon 2, divided by cos x upon 2 and dx, ये लिए है ये चीज़ नहीं, ओके बच्चों, ठीक है, या, अब देखे, पहले simplify करेंगे, सब्कांस को, पाद में टीकेट आता है, तक हम दों समझ सकेंगे, अब e power x upon 2 plus x square, यहां पर one upon में अगर cos x हो, तो, तो इसक्राम को हम देखे, तो में sin x के लिए प्रेस कर सकते है, साही है, तो मैं इसे में का कर रहा हूँ, ये जो फॉस्ट पैक्स जो लिखा है, e power x divided by 2, यहां पर 6 x upon 2 square upon में class है, means 6 x, तो में upon class ही जागे पर 6 square को यहां में square, कि लिए जिए 2 divided by 2 है, भोट सेंट रहे हैं, ठीक है बेटा, plus second choice है, अब देखें, next step देखें, e power x, 6 square divided by 2 divided by 2 है, e power x, sin x upon 2 divided by cos x upon 2 को, tangent x upon 2 लिख सकते हैं, sin upon cos means tangent है, equivalent, ठीक, यहांबर हवाला भी दे रहा हूं ताकर आपके फिल ना हो, sin upon cos, angle same होगी, tangent है, जो angle होगी फिलियत, अब ने, step में integration हो, दोनो में e power x कामन है, तो में क्या कामन है, 1 divided by 2, 6 square x upon 2, plus tangent x upon 2, and dx e power x कामन है, दोनों में कामन है, clear जातो, अब देखें, x स्टेट में समझने की कोशिश करेंगे, तो जरूर समझना है, यह बना 1, 2 आके जी मुझना है, as a coefficient formula, as a coefficient की तोर कंकर, as come के साथ मुझूद है, चीक है, अब देखेंगे, यहां में इस formula भी use का होगा, कौन सा formula, लिखते हैं, using formula, तो उन्सा formula, इस फावफ्वार इकस, के साम जो function हो जूद है, उसके साम प्लस में उस function की derivative हो जूद हो, तो यह, x function town into f of x plus cancel of integration c formula, as I make, सही, तो इस फाइए, पिर था गाटेंट इस formula, integration of gain function, जी कैस तो, 1 आपान तो, यह तो फोफी छटे सहाभाएगा, E power X अब देख सेक स्क्वार X function है सेक स्क्वार X की जो डेरिवेटिव है वो तेंट जेंट एक्स अबान तू अबान दिरेक्शन जाम है तो इसके जाथ यह जो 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 बना पार है साहिए है तो मेंस E power X इंटो सेक स्क्वार साहिए नहीं क्योंकि टेंट की डेरिवेटिव सेक है सेक स्क्वार X की इंटिक्रेशन है है और सुझमें चीक है तो उसके साबसे में कैसे लिफ्रांस को कैसे समझा हम आपको यह तो कामन ले जिया हमने बना पान टू सेक स्क्वार X अपान टू चीक है एक स्क्वार बढ़ाते है ताकि इसी समझी पार X रियर्रेज करने में तो पहले टेंट X अपान टू प्लस अपान टू सेक स्क्वार X अपान टू ब्रेके टोवर एंटी अब देए फस्ट पॉंक्शन इसकी जो डेरिवेट वो गोशी है इस फंक्शन की जो डेरिवेट वो यह है डेरिवेट अब समझना है रियर्रेंज करने के पार ठीके बचो रियर्रेंज करना जो गी है तो फामलाए के साब से यह पार X है ठीक F of X, F of function इस टेंट टेंट X अपान टू प्लस कांशन आफ इंटीकेशन सी इस बचो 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 समझेगे जरूर समझ में आएगा कोशीश करके देखे जरूर समझेगे एद दें प्रेक्टिस करने आएगा तो फाइनली आप लोगा फर्स बनता है कि यूट्यूब चनल को जरूर सब्सक्राइब करें शेर करें उसके साथ बेल आइकन को प्रेस करें आएगा कि हर जो विडियो अप्लोड होगी अपका रोडिवेक्शन आएगा उसको प्राबलम आए प्राबलम समझेगे सीखीगे टाइम बें कम्प्लेट कर सकेगे ओगे बचो अलार्स